अरे सुनो मिसेस शर्मा जी, नवरात्रि शुरू है, मंदिर चल रही हो? मिसेस मिश्रा, तुम लेट हो, मैं तो सुबह ही मंदिर जाकर भगवान जी के दर्शन भी कराई और भोग भी लगा दिया। अच्छा ऐसी बात है। वैसे इसमें देर सवेर जैसा तो कुछ भी नहीं होता। जिन्हें घर में कोई काम नहीं होता तो वो सुबह ही मंदिर की घंटी बजा ही आएंगे, लेकिन हमें तो घर के काम होते हैं, हम इस तरह से इतनी जल्दी घर से नहीं निकल सकते। अच्छा, तो आपको अपने ही घर में नौकरानी की तरह काम करना पड़ता होगा कि अगर एक भी मिनट इधर से उधर हुआ तो आपके पति आपके ऊपर मालिकों की तरह हक जमाते होंगे। लेकिन मेरे पति ऐसे नहीं हैं। उनका तो कहना यह है कि जो मेरा मन करे मैं वो किया करूं, घर के काम तो अपने ही है, देर सवेर हो ही जाएंगे।
शारदा और शालिनी दोनों ही एक दूसरे से जल भी रही थी और जला भी रही थी। ये कहानी है एक मोहल्ले की जिसमें बहुत सारे परिवार मिलजुल कर रहते थे। बड़े बुजुर्गों के दौर से ही वहां बहुत प्यार था और लोग एक दूसरे पर जान निसार करते थे। लेकिन जैसे जैसे वक्त बीता और पीढ़ी दर पीढ़ी उस सोसाइटी में रहन सहन होना शुरू हुआ, बस तभी से लोगों के दिलों में प्यार कम हो गया। और अब वो मोहल्ला इस कगार पर आ चुका था कि लोग वहां रहते तो थे, लेकिन रत्ती भर भी किसी के दिल में किसी के लिए नरमी या प्रेम भाव नहीं था। हर कोई एक दूसरे के पीछे जहर उगलता था और सामने मीठी छुरी बनकर बात होती थी।
मेरे पति मुझे नौकरानी की तरह नहीं, महारानी की तरह ट्रीट करते हैं। वो तो मैं ही हूँ जो हर काम वक्त से करना पसंद करती हूँ, वरना हम में और जानवरों में फर्क ही क्या रह जाएगा।
शालिनी ऐसे बोलकर अपनी राह निकल गई और शारदा अपने घर को आ गई। ऐसे ही मंदिर में भगवान के दर्शन के वक्त शालिनी को अपनी एक और पड़ोसन मंदिर में मिल गई।
अरे मिसेस यादव, आप भी मंदिर आई हैं? हाँ, अब नवरात्रि का मौका है तो मंदिर तो आना ही पड़ता है। ठीक कहा, तो चलिए अंदर क्यों नहीं जा रही? अभी अंदर बहुत भीड़ है और अगर सुकून से भगवान जी के दर्शन चाहिए तो उसके लिए पूरे हजार रुपए लगेंगे, तो मैं कुछ देर यहीं खड़ी हो गई हूँ। भीड़ कुछ देर में हल्की हो जाएगी तो बिना पैसे उठाए दर्शन मिल जाएंगे। अच्छा तो ये बात है भाई, मेरा तो वक्त बहुत कीमती है और हजार रुपए क्या ही मोल रखते हैं, मैं तो चली।
शालिनी इतराते हुए मंदिर में आ गई और हजार रुपए सिर्फ शो ऑफ के लिए उसने खर्च किए।
हे भगवान, अगर निर्मला जी यहाँ नहीं होती तो मैं कभी भी पैसे न देती। मैंने बेवजह शो ऑफ करने के लिए हजार रुपए उठा दिए।
इस तरह बस दिखावा ही दिखावा था। शालिनी का दिल बहुत ज्यादा दुख रहा था, लेकिन बस अपनी इमेज अच्छी बनाने को उसने हजार रुपए दिए थे। ऐसे ही सिलसिला जारी था। पूरे मोहल्ले का यही हाल था। सारी नवरात्रि मोहल्ले की हर औरत और आदमी ने एक दूसरे पर अपना प्रभाव बढ़ाने को महंगे से महंगे कपड़े खरीदे और उन्हें पहना। ऐसे ही चलते चलते नवरात्रि बीत गई और अब आखिरकार आज कन्या पूजन का दिन आ चुका था।
अच्छे से भी ज्यादा अच्छा घी आप लेकर आना और साथ में काजू बादाम किशमिश, किसी चीज में कंजूसी मत करना। और मैं सिर्फ हलवा पूरी का प्रसाद नहीं बल्कि साथ में वेज बिरयानी भी बनाऊंगी।
अरे ठीक है जी, सब कुछ आ जाएगा। <laughs>
चाहे कुछ भी हो जाए, सबसे पहले तो कन्याएं मेरे घर ही प्रसाद ग्रहण करेंगी और मैं ऐसा प्रसाद बनाऊंगी कि सारे मोहल्ले में मेरी ही वाह वाह होगी और मोहल्ले की सभी औरतें भी मुझसे जलेंगी। <laughs>
एक तरफ अपने घर में ममता ऐसे सोच रही थी तो वहीं उसकी पड़ोसन।
मैंने इनसे इतना महंगा सामान तो मंगवा लिया, लेकिन ऐसा करना भी जरूरी था। उस दिन शालिनी ने मुझे किस तरह चिढ़ाया था, अब मैं उसे चिढ़ाऊंगी। मैं भी आज साबित कर दूंगी कि मैं किसी से कम नहीं हूँ।
मोहल्ले में सभी औरतें बस इसी बात को लेकर बहस में थीं कि सबसे पहले कन्याएं कहाँ प्रसाद ग्रहण करेंगी और किसका प्रसाद उन्हें अच्छा लगेगा। सभी घरों में खूब लागत लगाकर खाना बनाया गया और दूसरे मोहल्लों से कन्याएं बुलाई गईं। पूरी nau_kanyaon उनके मोहल्ले में दोपहर के वक्त आ गईं। सभी की एक आंख कन्याओं के आने की तरफ लगी हुई थी। उनके मोहल्ले में प्रवेश करते ही सभी अपने अपने घरों से निकल आए और
अरे वाह, आ गई तुम लोग। कब से मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। आओ आओ, मैंने प्रसाद बनाया हुआ है। एक मिनट मिसेस गुप्ता, आपका ही क्या हमारे यहाँ भी प्रसाद बन गया है? कन्याओं आओ, पहले तुम मेरे घर आओ, मैंने तो प्रसाद लगा भी दिया है। वाह वाह, अपना काम बनता तो भाड़ में जाए जनता। ये तो कोई बात नहीं हुई, हम भी तो हैं, प्रसाद तो मेरे यहाँ भी बिल्कुल तैयार है और ऊपर से मैंने इतनी लागत लगाकर हलवा पूरी बनाए हैं जिससे तुम कन्याओं का दिल खुश हो जाएगा। पूरे पांच हजार में मैंने प्रसाद बनाया है। कन्याओं आप पहले मेरे यहाँ आकर के प्रसाद ग्रहण करो। हम अब पहले कहाँ जाएं? आपने तो हमें दुविधा में डाल दिया है। अरे तुम कहाँ इन लोगों की लड़ाई के बीच में पड़ती हो? सबको छोड़ो, तुम सभी पहले मेरे घर चलो और वहां प्रसाद ग्रहण करो। मैं इस मोहल्ले की सबसे अच्छी शेफ हूँ, मेरे हाथों का खाकर तुम्हारा दिल खुश हो जाएगा। शालिनी बहन, किसने बहका दिया तुमको कि तुम सबसे अच्छी शेफ हो? याद नहीं है मोहल्ले में कुकिंग कॉन्टेस्ट में सबसे पहले तुम ही आउट हुई थी। अच्छा जी, हो कौन तुम मुझसे ऐसा बोलने वाली? अरे तुम ऐसा बोल रही हो जबकि तुम तो किसी गिनती में ही नहीं हो। तुम तो इतना बुरा खाना बनाती हो कि तुमने कॉन्टेस्ट में हिस्सा भी नहीं लिया था। मतलब हिस्सा न लेना इस बात को जाहिर करता है कि हम अच्छे शेफ नहीं हैं। हमारे मोहल्ले से चार औरतें गई थी, चारों ही कुकिंग में फिसड्डी निकली। किसको फिसड्डी होने का ताना मार रही हो बहना? हिम्मत है तो मुंह पर कहो। हाँ, कम से कम हमने हिस्सा तो लिया था, तुम तो अनाड़ी ही हो जिनमें हिस्सा लेने की हिम्मत ही नहीं थी। अरे अरे जरा सुनिए तो सही, आप लोग लड़ क्यों रहे हैं? ऐसी लड़ाई मत कीजिए, हम लोगों को बाकी जगह भी जाना है। जल्दी से डिसाइड कीजिए कि हम पहले किसके घर जाएं, क्योंकि अब ये सोचना हमारे बस में नहीं है।
उस कन्या की बात सुनकर सभी शांत से हो गए और कुछ देर सोचकर ममता बोली,
ठीक है, तुम लोग पहले इनमें से किसी के घर चली जाओ, मेरे घर तुम सभी सबसे आखिर में आ जाना। वैसे भी सबसे अच्छा खाना आखिर में ही खाना बेहतर होगा। वाह ममता बहन वाह, मतलब कि तुम्हारी नजर में हम सभी के यहाँ का खाना बेकार है। ठीक है, अगर ऐसा है तो मेरा खाना भी बहुत ज्यादा अच्छा है। इनफैक्ट इस मोहल्ले का सबसे स्वादिष्ट प्रसाद मेरे ही घर बना है, तो तुम सभी लास्ट में मेरे घर आ जाना। तुम दोनों कहना क्या चाहती हो कि हमारी इतनी मेहनत बेकार है? सही है, मैं भी पहले नहीं बुलाती, मेरा खाना तुम में सबसे अच्छा है। बुलाओ जिसको पहले बुलाकर खिलाना है।
पहले कन्याओं को पहले अपने यहाँ खिलाने के ऊपर लड़ाई चल रही थी और अब उल्टा हो चुका था। बेचारी नौ की नौ कन्याएं अभी तक तो चुप थीं, लेकिन फिर उन्हें इस सबको देखकर गुस्सा आ गया और एक कन्या बोली,
बस अब बहुत हुआ। हम लोग क्या आपको कोई पागल वागल लग रहे हैं? अरे पहले आप कहती हो कि हमारे घर आकर खाओ और फिर कहती हो कि हमारे घर मत आओ। आखिर चल क्या रहा है? हम यहाँ प्रसाद ग्रहण करने आए हैं क्योंकि हमने सुना था ये मोहल्ला बहुत अच्छा है, लेकिन लगता है गलत सुना था। यहाँ तो एक से बढ़कर एक चलने वाला पड़ा हुआ है इंसान। शुक्रिया हमें बेइज्जत और अनकंफर्टेबल कराने के लिए। अब हम जा रहे हैं अपने दिखावे के लिए लागत लगाया हुआ प्रसाद आपको ही मुबारक।
ऐसे बोलकर सभी कन्याएं वहां से लौट गईं। उनके जाने के बाद पूरे मोहल्ले में सन्नाटा सा छा गया। जब बहुत देर तक कन्याएं और पत्नियां अपने अपने घर नहीं आईं तो उनके पति घर से निकल आए और उनके सामने भी सारी बात आ गई।
अरे वाह, जिस मोहल्ले में प्रेम भाव मशहूर था, लोग कहते थे कि वहां दिलवाले रहते हैं, वो सारी इमेज आज तुम लोगों की जलन और बेवकूफी की वजह से खत्म हो गई। अरे अपनी इस जलन और कंपेयरिंग के आगे एक बार भी तुम्हें भगवान का ख्याल नहीं आया।
अरे कन्याओं को क्रोधित करके तुमने स्वयं नौ देवियों का अपमान किया है, उन्हें क्रोधित किया है। अपने पतियों की बात सुनकर सभी मोहल्ले वालों को पछतावा होने लगा और अपनी बेवकूफी भी दिखाई दी।
सुनिए जी, हमें समझ आ गया है कि हमने आज बेवजह ही जलन के चक्कर में कितनी बड़ी गलती कर दी। अभी वो कन्या ज्यादा दूर नहीं गई होंगी, पास वाली सोसाइटी में ही होंगे, उन्हें ले आइए। सही कहा, हम लोग भी कन्या पूजन करना चाहते हैं। अब हमें एहसास हो रहा है कि हमने कितना गलत किया है।
ठीक है, हम उन कन्याओं को ले आएंगे, लेकिन अब कोई भी कन्या घर घर जाकर प्रसाद ग्रहण नहीं करेगी। अब हम सभी के प्रेम की तरह सभी घरों के प्रसाद मिलाए जाएंगे और तब से उन नौ कन्याओं को किसी एक घर में खिलाया जाएगा। शर्मा जी की बात से किसी को आपत्ति नहीं थी। फिर क्या था, किसी तरह से कन्याओं को दोबारा बुलाया गया, उन्हें प्रसाद ग्रहण करवाया गया और सभी उस दिन के बाद से मिलजुल कर खुशी खुशी रहने लगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये मोहल्ला स्टोरी? कमेंट करके जरूर बताएं।